सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी anganbadi बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। मैं रितेश कुमार। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में। जैसा कि 14.7 का एक नया अपडेट आ चुका है और ये जो अपडेट है anganbadi सेविका और सहायिका दोनों के लिए काफ़ी खास अपडेट है। तो आप लोगों से पहले ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लीजिएगा। 14.7 में क्या अपडेट आए हैं, चलिए मैं आपको प्ले स्टोर में लेके चलता हूं और वहां पे आपको सारी जानकारी समझा देता हूं। जैसे कि यहां से हमको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद आपके फ़ोन में प्ले स्टोर होगा तो आप लोग सिंपली प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिएगा और ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में सर्च करना है पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो देखिए यहाँ पे पोषण ट्रैकर का ऑफिशियल जो ऐप है वो यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन आ गया है। तो जितने भी anganbadi सेविका हैं वो सभी लोग पोषण ट्रैकर ऐप का ये जो न्यू वर्जन है 14.7 को आप लोग ज़रूर अपडेट कर लीजिए।
तो आइए नीचे देखते हैं कि यहाँ पे क्या अपडेट आया हुआ है। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसा कि आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो अपडेट आया है, show alert if A W H profile is not updated. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर anganbadi सहायिका का profile update नहीं हुआ रहेगा तो आपके पोषण ट्रैकर ऐप में एक अलर्ट का मैसेज आ जाएगा। तो आप सभी anganbadi सेविकाओं को ये काम, सहायिकाओं का जितना भी डिटेल्स है, profile update और बैंक अकाउंट डिटेल्स, वो सभी डिटेल्स आपको भरना काफ़ी ज़रूरी है। और दूसरा जो अपडेट है माइनर बग फिक्सेस, यानी कि पोषण ट्रैकर ऐप में जो छोटी मोटी प्रॉब्लम होती है उसको यहाँ पे ठीक कर दिया गया है। तो आइए जानते हैं किस प्रकार से anganbadi सहायिका का profile update करना है, उनका बैंक अकाउंट डिटेल्स कैसे डालना है। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। यहाँ पे आप एरो पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे 14.7 का जो वर्जन है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम फटाफट से इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लिया है। अब हम लोग सिंपली यहीं से ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आप लोग ओपन कीजिएगा तो देख सकते हैं इस प्रकार का आपका पोषण ट्रैकर ऐप ओपन होके आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को एक मैसेज भी देखने को मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पे आपको एक बॉक्स में अलर्ट करके मैसेज आ सकता है। यहीं पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन भी आज आ सकता है। किसी किसी anganbadi बहनों के पोषण ट्रैकर ऐप में इस प्रकार का आ रहा है। जैसे कि अगर वो profile update नहीं की होंगी तो उनको यहाँ पे अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा अलर्ट करके। अगर ऐसा मैसेज नहीं आता है तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट का जो आइकन दिख रहा है, यहाँ पे सबसे नीचे कोने में यहाँ पे मोर लिखा होगा या अधिक लिखा होगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, अपडेट AWH profile. जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे
तो आप लोग जैसे ही AWH profile update पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर लिखा होगा हेल्पर प्रोफाइल, यानी कि सहायिका का जो profile update है यहाँ से आपको ध्यान से और कैसे करना है आइए समझ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट नंबर में पूछ रहा है आधार संख्या, तो उस anganwadi सहायिका का आधार संख्या यहाँ पे सही सही फिल कर देना है। दूसरा नंबर ऑप्शन में सहायिका का नाम यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा, अगर नहीं आता है तो आप लोग यहाँ पे टाइप करके लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यानी कि उस anganwadi सहायिका का डेट ऑफ बर्थ क्या है वो आपको यहाँ पे कैलेंडर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको उसका डेट ऑफ बर्थ भर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मेल फीमेल सेलेक्ट करने का, तो आपको फीमेल वाले पे सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा ईमेल आईडी, तो उस anganwadi सहायिका का ईमेल आईडी डाल देना है। और यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो है वो मोबाइल नंबर है, क्योंकि जहाँ पे आपको स्टार मार्क दिखेगा इम्पोर्टेंट है उसको नहीं छोड़ना है, वहाँ पे वो ऑप्शन ज़रूर भर लेना है। तो मोबाइल नंबर भी आपको यहाँ पे सही सही उस anganwadi सहायिका का डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, यानी कि वो anganwadi सहायिका कितने सालों से काम कर रही है, दो साल, पाँच साल, दस साल, जितने भी दिनों से वो काम कर रही हैं तो उनको यहाँ पे टाइप करके आपको लिख देना है। फिर आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आएगा हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन का, तो आपको यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक कर देना है। एरो वाले पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिलेक्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको primary education, secondary education, bachelor degree, master degree और डॉक्टरेट ऑफ हायर, यानी कि वो anganwadi सहायिका कितनी पढ़ी लिखी है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। फिर इसको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपके anganwadi सेंटर का नाम यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपके anganwadi सेंटर का जो कोड है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ये सभी डिटेल्स सही सही भरने के बाद यहाँ पे आपको नीचे में एक सबमिट का ऑप्शन आता है, यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। और सबमिट करने के बाद अब आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल्स उस anganwadi सहायिका का भरना है। तो आइए जानते हैं किस प्रकार से यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल्स भरा जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिएगा, जैसे कि यहाँ पे पूछ रहा है name as per bank account, यानी कि उस anganwadi सहायिका का अकाउंट पे क्या नाम है वो नाम आपको यहाँ पे सही सही फिल कर देना है। फिर उसके बाद उस बैंक अकाउंट का जो आईएफएससी कोड है, जिस भी बैंक में उनका खाता है उसका यहाँ पे आईएफएससी कोड ग्यारह डिजिट आपको यहाँ पे डाल के और यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उस बैंक का नाम यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए एक आईएफएससी कोड डाल के आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से आपको सर्च करना है।
तो जैसे कि हमने एक बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पे आईएफएससी कोड डाला है, डालने के बाद यहाँ पे आप लोग जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे जिस भी बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड आपने यहाँ पे डाला है उस बैंक का नाम यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर आपको डालना है और यहाँ पे कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर आपको डालना है, यानी कि दो बार आपको बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। जो बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डालिएगा वही बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे भी आपको डाल लेना है। यहाँ पे डालने के बाद आपको क्या करना है, नीचे में एक सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे ईजिली सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि ये जो 14.7 का अपडेट आया है, जिसमें कि anganbadi सहायिका का जो profile update है उसको करने का आदेश आ चुका है। तो जितने भी anganbadi सेविका है वो सहायिका से उनका पूरा बायोडाटा लेके सारा डिटेल्स आपको poshan tracker ऐप में जल्द से जल्द फिल कर देना है। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर poshan tracker ऐप से रिलेटेड आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और हो सके तो इस वीडियो को और भी anganbadi बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।